श्री गनेशा या नमाहा नमस्कार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आदारित हैं चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ावाते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तो ये दिन आपको मिले जुले फल प्रतिपादित करेगा ये दिन बुरा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहा जा सकता फिर भी अच्चे सयोग होने के कारण ये दिन आपके लिए शुभी रहेगा इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में तीसरे भाव में रहेंगे थर्ड हाउस में रहेंगे और वहां से भागिस्थान पर दुरुष्टी डालेंगे तो दिन काफी अच्छा और भागेशाली साबित हो सकता है तीसरा भाव पराक्रम का स्थान कहलाता है तो इस समय में आप पराक्रमी रहोगे जी हां जो भी काम हाथ में लोगे उसे आप अच्छे से निभाओगे इस समय में लगबग हर चेत्र में आपको काम्याबी मिलेगी सुबह से ही आप प्रसन रहोगे की लेकर आया है तो अच्छे समय का अच्छा अलाब जरूर उठाए इस समय में आपकी धार्मिक चीदों की और रुची बढ़ती दिखाए देगी आप धार्मिक रहोगे इस समय में धार्मिक यात्राय भी हो सकती है और घर में कोई धार्मिक कार्य भी संपन हो सकता है दोस्त हैं आप इस वक्त एक अच्छे वक्ता के रूप में नजर आ रहे हो, अगर कोई सरकारी काम करना है तो कर लिजे काम सफल होगा, समय बिलकुल सही है, किसी नई चीज की खरिद्दारी करनी है, कोई बड़ी खरिदारी करनी है या कोई नया काम शुरू करना है नया बिजनेस शुरू करना है तो इस समय में काफी सुन्दर योग बन रहा है इस समय का फाइदा जरूर उठाए किसी भी चीज की नई शुरूआत इस दिन आप कर सकते हो इस समय में आपका पराक्रम बढ़ेगा मान प्रतिष्टा बढ़ेगी, खेल खुद से सम्मंदित खेत्र से जुड़े लोगों के लिए समय काफी अच्छा है, और डिफेंस सेक्टर में काम करने वाले लोगों के लिए भी समय बहुती बढ़िया रहेगा, प्रमोशन या नया जाब पाने के लिए भी समय आपके लिए अ इस समय में पर रहे है, विदेश से धन कमाने के मोगे भी मिल सकते हैं, इस दिन आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी और आप शांत्व आनंदी जीवन का अनुभव करेंगे, तो देखे तो लगबग हर क्षेत्र में काम्याभी वसफलता इस दिन आपको मिलती दिखाई दे नोकरी करने वालों के लिए और व्यापारियों के लिए समय हर प्रकार से शुबसाबित होगा, अगर स्टूडन्स की बात करते हैं, तो स्टूडन्स को छोटी मोटी बहारी रुकावटे आ सकती हैं, इस से पढ़ाई थोड़ी दिस्टर्ब हो सकती हैं, जैसे अचानक से मह प्रिमानगर आ सकते हैं, अचानक आपको कोई नया काम करना पड़ सकता है, लेकिन समय काफी अच्छा है, अंत में आपकी पढ़ाई मन मुताबिक पूरी जरूर होगी, अगर परसनल लाइप के बात करते हैं, लव लाइप के लिए भी ये समय बहतरीन है, कोई ऐसा रिष् स्वास्तिय बढ़िया रहेगा, आपका स्वास्तिय बिल्कुल ठीक रहेगा, स्वस्त और मस्त रहोगे, इस समय में हरे रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस् इसलिए राशी फल को एक मारगद रशन के तोर पर ले तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखे, नमस्कार दोस व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्त नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अ हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती हैं कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते कुछ कुछ लोग तो घर के entry के में डोर के सामने ही जूतेया चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है, इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मु लंग, घड़ी, जाड़ू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं मा गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में च्रीड़शेड़ जाहट होती है, और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम होना अशुब है, इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना चाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों के घर में जरूर करें, धन्यवाद.